निया कोई प्रशन है कि पिसाई एक संग्या है और पिसना सब्द से न निकाल देने पर क्या होता है? पिस धातू रह जाता है कि पिस धातू में आई प्रत्य प्रत्य जोडने पर पिसाई बनता है प्रते कहां लगता है सब्दों के पीछ अगर हम प्रते जोड़ते हैं तो वो सब्ध बदल जाता है, थी कर? जैसे पिस ने धातु है, थी कर, पिस धातु है다면 अगर उसमें आई प्रते लगाएंगे, तो वो पिसाई वन जाता है उस सब्द के पीछे में जो अगर बदलाव करदे ना संग्या किसी-किसी प्रते को जोड़ कर क्या होता है संग्या बनाने के बाद उसका गूल रूप बदल जाता है जैसे ढोना का बूलाई ढोना से होता है बूलाई और गुल भी होगा अगर कुछ सब्द की कुछ सब्दान को अगर जोरते हैं उस सब्द को क्या बोला जाता है रत्विए है जैसे नीचे याँ पर कुछ सक्या दिया हुआ है, example में, example में कुछ नाउन दिया हुआ है, बुआई, सिचाई, कताई, कटाई, रुपाई और अलागाई, अगर हम आई लगा देते हैं, तो बुआई से बोना हो जाएगा, क्योंकि यह सहिया सब्य है, और कटाई से काटना, सीचाई से सीचना और उपाई से ओपना कटाई से कातना, रंगाई से रंगना तो इसमें धातू अलग रखके क्रियाएं भी अलग अलग होजाती है सबस्क्राइब क साइब आन से लिए में सक्रलाम के वाइब बंक्रा Jangop जो प्रॉप कर रहे हैं और ऑप यहां परEE मनें सीड में मिट्टी में अगर हो उग जाता है तो फसल तयार हो जाती है कटाई, जब फसल में हम पानी डालते हैं तो उसे सीचाई बोला जाते हैं, रूपाई भी होता हैं, एक तरह से बहुत, खेती वाला कामी होता है बहुत सारे चोटे चोटे पौधों को सेप्रेटली अलग करके अलग अलग करके लगाना ठीक है एक साथ हम सैपलिंग बहुत सारे तयार कर लेते हैं बहुत सारे चोटे चोटे पौध तयार कर लेते हैं किसान में क्या करते हैं वाज साथ बहुत सारे औरनीयन का थे चा फिर ठाल की धान को एक साथ एक ही खेत में वो डालके बादे था नहalition शोटी सुंपल सिंपल पौदे तैयार कर लेते हैं कि बैगन का टमातर का íciaओंचार का सीड़ डाल देंगे मिट्टी में तहीं मिंटी में बहुत सारे सीब्स डाल देंगे तो घृता है एक साथ ग्लो करके में जंगल की तरह घास की तरह ऊगाता है तो इसेपरेट करता है अलग अलग करता है और अलग अलग करके थोड़ी थोड़ी तो डिस्टेंस में उसको फिर से लगाता है, देखे मिट्टी में फिर से डालता है, उसको रोपाई बोलते हैं, रोपना, उसी को रोपना, फिर कताई है, फसल को जब काटते हैं, उसको कताई बोलाता है, रंगाई, रंगाई मतलब होता है, रंगना, इस चीज को रखना, के के?